हेलो एवरीवन, मेरा नाम इंद्रजीत। आप लोग मुझसे जुड़ सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम हैंडल और मेरे टेलीग्राम हैंडल पर। हाँ, सर्वे की वीडियो पहले इससे आ गई थी, आज शुरू करते हैं budget के बारे में। आज एक तारीख है तो आज हमारी जो वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमन जी, उन्होंने budget पेश किया। budget के बारे में बहुत सी बातें कही जा रही हैं, अच्छा है बुरा है, तो देखते हैं कैसा है, अच्छा है बुरा है। हम सिंपली ऑब्जेक्टिविटी से पॉइंट्स पढ़ेंगे, कैसा रहा, क्या क्या पॉइंट्स रहे, कौन से टैक्स बढ़े, कौन से टैक्स कम हुए, ऑल ओवर आने वाले वित्तीय वर्ष में सरकार क्या कोशिश करेगी, क्या चेष्टा करेगी कि हमारे देश की इकॉनमी को और अच्छे से ग्रो किया जाए। Budget एट अ ग्लांस देख लेते हैं। अच्छा, जैसे यार सिंपल सी बात समझ के देखो, घर भी होता है ना हमारा, घर के भी हम दो हिस्से में बांटते हैं budget को, एक रिसीट में, एक एक्सपेंडिचर में। पैसा कहाँ से आएगा और कहाँ को जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही ओवरऑल रिसीट्स के बारे में बात की गई है, ओवरऑल एक्सपेंडिचर्स के बारे में बात करी गई है। ये तो सिर्फ डेटा दिया गया है, डेटा के ऊपर नहीं जाएंगे, डेटा आप खुद भी पढ़ सकते हैं। इससे आगे बढ़ते हैं, इससे आगे बढ़ने की कोशिश कर, सॉरी आगे पढ़ाता हूँ। अच्छा, एक बात बड़ी ध्यान रखनी है, यहाँ पर लिख देते हैं, जब भी budget पेश होता है ना, budget कभी भी ऐसा नहीं होता कि सिर्फ 2021-22 के लिए पेश हुआ है, नहीं, मतलब आने वाले वित्तीय वर्ष के लिए है, पर जो डेटा प्रस्तुत किया जाता है वो थ्री इयर्स का होता है। जैसे अभी जो डेटा पिछले वाली स्लाइड में देखो, डेटा कौन-कौन से साल का पेश किया गया, 2021, जो पिछले साल budget पेश किया गया था उसके एक्चुअल डेटा और budget एस्टिमेट्स और रिवाइज्ड एस्टिमेट्स ऑफ 2021 एंड 22, ठीक है। और इसके बाद जो आने वाला वित्तीय वर्ष है 2022-23, उसके एस्टिमेट्स दिए गए हैं। यहाँ पे I think 1920 होना चाहिए, ये गलत लिखा हुआ है, ठीक है, it should be 1920। 19-20 का जो एक्चुअल डेटा दिया जाता है और budget एस्टिमेट्स दिए जाते हैं 21-22 के, और उसके बाद जो रिवाइज्ड एस्टिमेट दिए जाते हैं जो पिछले तीन क्वार्टर्स बीत चुके हैं, जो अप्रैल 21 से दिसंबर 21 के दरमियान जो तीन क्वार्टर्स है ना, 9 महीने बीते हैं, उसके बारे में बात की गई है, उसके एक्चुअल डेटा दिए जाते हैं। अब आने वाला जो वित्तीय वर्ष है 2022 और 23, उसका एस्टिमेट आने वाले budget में सरकार क्या करेगी, कौन-कौन से टैक्स लगाएगी, कौन-कौन सी मिनिस्ट्री कैसे कैसे काम करेगी, कौन-कौन से नए प्रोग्राम्स, जैसे एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट करी निर्मला सीतारमन जी ने, पीएम गति शक्ति, लिख देते हैं यहाँ पे पीएम गति शक्ति, ठीक है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है लॉजिस्टिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसको भी आगे डिस्कस करते हैं। पहले इसको ज़रा सा पढ़ लेते हैं। India's economic growth with the current year is estimated to be 9.2%. अच्छा ध्यान रखो, this is estimated, Very specific. ये नहीं है कि 9.2% होगी ही होगी, वी होप कि हो, अच्छी बात है, बट द थिंग इज कि अगर कोई थर्ड वेव फोर्थ वेव आ जाती है, कोई और कारण हो जाते हैं, कोई अनफोर्सीन सर्कमस्टांसेस हो जाते हैं, तो इसको अचीव करना टफ हो जाएगा, ठीक है। This is estimated, the point important here is estimation. The overall sharp rebound and recovery of the economy from adverse effect of pandemic, pandemic ने बहुत बुरे हाल किए, ठीक है। This was stated by Union Prime Minister for Finance and Corporate Affairs Nirmala Sitharaman ji while presenting the Union Budget in Parliament on first Feb. याद रखो budget हमेशा फर्स्ट फेब को पेश किया जाता है, उससे सही एक दिन पहले इकोनॉमिक सर्वे, उसकी वीडियो ऑलरेडी आपके चैनल पर अवेलेबल है, उसको देखें। आगे देखो, अच्छा आप सबको पता होगा दैट गवर्नमेंट इज सेलिब्रेटिंग आज़ादी का अमृत महोत्सव। Basically our country is completing 75 years of independence. तो उस 75वीं वर्षगांठ को मनाने के लिए एक प्रोग्राम की तरह लॉन्च किया, प्रोग्राम से कहना सही नहीं होगा, पर एक आज़ादी का अमृत महोत्सव लॉन्च किया गया है, ठीक है। और फाइनेंस मिनिस्टर जी ने स्टेटमेंट दी that our country has entered into Amrit Kaal. Amrit Kaal basically इस बजट सेशन को कहा गया है। और बजट सेशन के पूरी स्पीच के दौरान our finance minister emphasized on attempting, sorry, on, uh, achieving the vision of Prime Minister outlined in his Independence Day. जो पिछला वर्ष इंडिपेंडेंस डे मनाया गया, उस दिन जो हमारे प्रधानमंत्री जी ने जो जो वादे किए, जो जो सोच रखी, विजन रखा, उसको कंप्लीट करने की कुछ यहाँ पर कोशिश की गई है, ऐसा कहा फाइनेंस मिनिस्टर ने, ठीक है। Complement, uh, complementing the macroeconomic level growth and focus on microeconomic. Macro और माइक्रो दोनों को साथ-साथ लेके चलेंगे, इंक्लूसिव वेलफेयर पर फोकस किया जाएगा। डिजिटल इकोनॉमी के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस करना है। डिजिटल इकोनॉमी को फोकस में रखते ही एक बहुत ही बड़ी अनाउंसमेंट, डिजिटल रूपी। मतलब जो लोग डरे हुए थे, पीपल वर स्केयर्ड की है ना, जो लोग इन्वेस्टर्स हैं, जो लोग क्रिप्टो करेंसी में ट्रेड करते हैं, कोई बिटकॉइन खरीदता है, Polkadot, Polygon, number of Ethereum, बहुत से ऐसे कॉइन्स हैं, है ना, पीपल ट्रेड करते हैं like share market, but it was unregulated till this moment, अभी भी अनरेगुलेटेड ही है। But people were fearing, who are investors were fearing that government may ban, ठीक है, government may ban the crypto, government crypto को बैन कर देगी, बट ऐसा कुछ नहीं हुआ। गवर्नमेंट ने सिंपली उसे टैक्स किया गया है। हालाँकि टैक्स बहुत बड़ा परसेंटेज रखा गया है, which is 30%, which is literally huge, बहुत बड़ी होती है 30%। तो 30% फ्रॉम सिर्फ क्रिप्टो नहीं, any digital assets. Any digital asset का मतलब है if you are trading in NFT, non fungible token, और आप किसमें ट्रेड कर सकते हैं, एसेट्स में, जो भी डिजिटल एसेट्स हैं, क्रिप्टो करेंसीज हो गई, एनएफटीज हो गई, if you are trading in this digital assets, you will be, your income will be taxed. देखो मैंने एक वर्ड इंपॉर्टेंट चेंज किया फ्रेज को, पहले मैं कह रहा था You will be taxed नहीं, your income, only income. If आपका लॉस हुआ है तो वो आपका है, आपका प्रॉफिट हुआ है तो उसमें से तीस परसेंट सरकार का है। I am not trying to make a controversial statement here, the thing is you should understand the difference. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Since 2014 government factor has been, uh, sorry, focus has been on empowering of citizens. सरकार का 2014 के बाद से, अब देखो सरकार, मोदी जी की सरकार कब से आई है, 2014 में तो आई है। तो government is focusing on the empowerment of women, empowerment of citizens. उसके लिए अलग-अलग प्रोसीजर्स, अलग-अलग स्कीम, जैसे कुकिंग गैस के लिए, अ, चलाई गई थी, या एक्सेस टू वाटर, जो नल जल, अ, सॉरी हर घर नल, एक तरह की जो स्कीम है, जो एक मिशन लिया है सरकार ने कि it is essential that every household should get water, drinkable water by tap. Electricity के लिए सरकार बहुत काम कर रही है, ठीक है, हाउस होल्ड्स के लिए बहुत काम कर रही है। इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर कैसे काम कर रही है, नए नए प्रोजेक्ट्स लगाए जा रहे हैं। The government has also program for ensuring financial inclusion, Jan Dhan Yojana. उसके अलावा डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। देखो जब भी आप कोई वर्ड पढ़ते हो, जिसको खासकर जिसको मैंने अंडरलाइन किया है, उसको साथ के साथ ना रिलेट करा करो उसके साथ जुड़ती स्कीम से। जैसे फाइनेंशियल इंक्लूजन, फाइनेंशियल इंक्लूजन क्या है कि जो हमारा बैंकिंग सिस्टम है उसमें हमारे ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसमें इन्वॉल्व हों। तो फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए सरकार एक स्कीम लेके आई थी, यहाँ लिख देते हैं जन धन योजना, ठीक है। और उसके अलावा डीबीटी, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र। देश में करप्शन बहुत ज़्यादा था, अभी भी है, कुछ कम हो गया है आई थिंक। तो उसके लिए एक स्कीम लाई गई थी करप्शन को रोकने के लिए, डीबीटी। डीबीटी क्या है? आपका जो सरकार आपको सब्सिडी देती है, जो सरकार आपको फाइनेंशियल बेनिफिट देती है या किसी तरह की स्कॉलरशिप हो, it will be directly transferred to the beneficiaries bank account. पहले क्या, जैसे मनरेगा के पैसे हैं, ठीक है, मनरेगा तो पता है सबको है ना, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. तो मनरेगा के तहत क्या था कि पहले सरपंच, पहले डीसी के पास पैसे जा रहे हैं, फिर सरपंच के पैसे जा, पैसे जा रहे हैं, वो आगे जो लेबर थी, जो काम करने वाले श्रम, श्रमिक थे, उनको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। बट नाउ इस चीज़ को चेंज कर दिया गया है, जो सरपंच हैं, जो बिचौलिए हैं, उनको ख़त्म करके डायरेक्टली गवर्नमेंट से बेनिफिशरी के अकाउंट में, ठीक है। This is the benefit of DBT. आगे देखो, The finance minister informed the productivity linked incentive scheme in 14 sectors for achieving the vision of Atmanirbhar Bharat. Modi ji sir, आ, सरकार का एक बहुत बड़ा नारा रहा है Atmanirbhar Bharat, self sustaining country, self sustaining India, कि हम अपने ही देश में प्रोडक्शन को बढ़ाएं ताकि हमें इंपोर्ट ना करना पड़े। तो अगर हमें इंपोर्ट नहीं करना है, suppose there is a commodity X, मेरे हाथ में मान लो एक पेन है, अगर पेन में मुझे यूज़ तो करना ही है ना पेन, तो पेन या तो मैं लोकल खरीदूंगा या अगर लोकल नहीं मिलता है तो मैं बाहर से मंगवाऊंगा। तो गवर्नमेंट कह रही है कि भाई बाहर से क्यों मंगवाना, जो चीज़ें कंट्री में बनाई जा सकती हैं, चाहे वो बड़ी से बड़ी छोटी से छोटी, सबको यहीं पर बनाओ।
ठीक है। Even this time government has expanded the defence budget, और डिफेंस में भी दे सेड कि हम R and D, local R and D, local companies के ऊपर ज़्यादा काम करेंगे और प्रोक्योरमेंट जो है उसका आई थिंक 50% विल नहीं, uh, 30% will be procured by the local, uh, companies, local जो भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स होंगी, ठीक है। Basically it is to support the Atmanirbhar Bharat. Dwelling on the issues of implementation new public policies. अच्छा, एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की गई है एनआईएल, नील आंचल इस्पात निगम लिमिटेड। इसका जो स्ट्रेटेजिक पार्टनर है एयर इंडिया को बनाया गया है। एयर इंडिया अब किसके द्वारा ओन की जाती है? टाटा ग्रुप के द्वारा ओन की जाती है, ठीक है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट जो आने वाले समय में डेवलपमेंट होने वाली है दैट इज एल आई सी का जो आईपीओ आने वाला है। यहाँ पे पब्लिक इशू लिखा है, है ना, कोई कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। आप इसे आईपीओ, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग भी समझ सकते हैं। इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग बेसिकली क्या होता है, व्हेन एनी कंपनी, देखो सिर्फ एल आई सी की नहीं, any company is listed on BSE या एनएसई, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज या बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होती है, अपनी इक्विटी जारी करती है। इक्विटी क्या होता है बेसिकली, आप इसे शेयर्स मान लें, ठीक है। तो आप जब उसके शेयर्स खरीद सकते हैं उसे बोलते हैं आईपीओ। तो एलआईसी का आईपीओ आ रहा है, मतलब आईपीओ से का कुछ परसेंट जो ओनरशिप है उसको पब्लिक में बांटा जाएगा या शेयर्स लॉन्च कर दिए जाएंगे, जिससे सरकार क्या करेगी, पैसा रेज करेगी और उसको वेलफेयर में यूज करेगी। ये निर्मला सीतारमन जी की तस्वीर और उनके द्वारा दी गई statement, artificial intelligence, geo particle semiconductors and its ecosystem, space economy, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन। स्पेस इकोनॉमी के ऊपर उन्होंने एम्फेसिस दिया। Genomics, green energy, green energy के लिए उन्होंने इस बार आई थिंक 19,000 करोड़ के आसपास की वो दी है, ग्रांट दी है या एस्टिमेट्स लगाए हैं that this will be implemented और this will be invested in green energy. इसके लिए ग्रीन बॉन्ड्स भी इशू किए जाएंगे सरकार के द्वारा। ग्रीन बॉन्ड्स क्या हैं? अ, मतलब आप उन्हें खरीद पाएंगे, सरकार उसके द्वारा इस इंस्ट्रूमेंट के द्वारा पैसे रेज करेगी और उन पैसों को ग्रीन एनर्जी सेक्टर में या जैसे सोलर अलायंस हो गई, विंड एनर्जी हो गई, यहाँ पर, अ, स्पेंड किया जाएगा। अच्छा, एक और यहाँ पर जो आप बात ध्यान से देख सकते हैं, दिस रेड कलर का ये जो कपड़ा है ना, जिसके ऊपर भारत सरकार का एम्बलम लगा है, दिस इज अ टैबलेट। दो साल से पहले क्या होता था, earlier it used to be a document, है ना, पेपर फॉर्मेट में होता था। अब from last two years it is being presented digitally. इस बार हमारा, सॉरी पिछले साल भी डिजिटल budget पेश किया जाता है। एक टैब लाती है निर्मला सीतारमन जी और उससे पढ़ती हैं, पूरी स्पीच दी जाती है, ठीक है।
और बहुत इंपॉर्टेंट स्पीच होती है पूरे देश का annual financial statement. Annual financial statement में सरकार के पास कितने पैसे आने की उम्मीद है, कितने खर्चने की उम्मीद है, सब का के ऊपर ध्यान रखा जाता है, सब कार्य में बताया जाता है। आपकी पूरी शेयर मार्केट हिल जाती है इस budget की स्पीच से। अगर आपने ध्यान दिया हो तो कल के ही मार्केट में बहुत अच्छा उछाल था, ठीक है। और स्टील, खासकर steel, since government has expanded its horizon to, मतलब government is going to spend on infrastructure, तो इंफ्रास्ट्रक्चर सड़कें बनाई जाएंगी, ठीक है। उसके अलावा जहाँ पर भी इंफ्रास्ट्रक्चर होगा वहाँ स्टील तो यूज़ होगा ना, और स्टील्स के लिए जे डब्ल्यू स्टील हो चाहे टाटा स्टील हो, इनके शेयर्स एकदम से ऊपर गए कल, ठीक है। This is how your budget affects your market. आगे देखो, निर्मला सीतारमन जी ने एम्फसाइज किया that budget continues to provide a impetus growth, it lays parallel track of blueprint of Amrit Kaal which is futuristic, very important and inclusive, will directly benefit youth, women, farmer, SC, ST. अब देखो इस स्टेटमेंट को ना बड़े ध्यान से समझो, ठीक है। गव-, जब भी कोई फाइनेंस मिनिस्टर ऐसी स्टेटमेंट बोलते हैं, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट और वेरी जर्नलिस्टिक, uh, व्यू पॉइंट है। They are talking about women, women के लिए कुछ किया गया है, यूथ के लिए नए स्कूल्स, नई आई टीज खोली गई हैं, फार्मर्स के लिए फार्मर सब्सिडीज दी गई हैं, बहुत कुछ किया गया है, ठीक है। Big public investment for modern infrastructure which shall be guided by PM Gati Shakti. अब पीएम गति शक्ति है क्या, एक सिंपल सी बात समझ लो यार, इसमें ज़्यादा नहीं उलझते। पीएम गति शक्ति क्या है कि जो लॉजिस्टिक्स है from point A to point B है ना, मतलब आपने पॉइंट ए मान लो गुजरात से कोई गुड्स, कोई कमोडिटी, कोई भी आपने गुजरात में मान लो कपड़े बनते हैं, उनको आपने मुंबई पहुंचाना है या उस आपने पंजाब पहुंचाना है, हिमाचल पहुंचाना है, कुछ भी है, there needs to be logistic. तो लॉजिस्टिक्स के इशू क्या होते हैं, अच्छे हाईवेज अगर नहीं है तो लॉजिस्टिक में टाइम लगता है, टाइम लगता है तो जो लॉजिस्टिक कॉस्ट है वो इंक्रीज हो जाती है, बढ़ जाती है, ठीक है, उससे चीज़ें महंगी भी होती हैं। तो in order to have more freedom of movement, in order to have better movement of goods and services, even people, government will develop some highways and they will integrate all the modes of, uh, transport. जैसे ट्रेन्स हो गई, ठीक है, ट्रेन्स के अलावा और क्या हो सकता है, शिप्स, शिप्स के अलावा हाईवेज, इन सबको क्या किया जाएगा, इंटीग्रेट करने की कोशिश की जाएगी ताकि आपकी जो लॉजिस्टिक कॉस्ट है वो कम हो। मल्टी मॉडल अप्रोच अपनाई जाएगी। And moving forward on this parallel track, she outline the following four priorities. ये चार प्रायोरिटीज के ऊपर खास ध्यान दिया गया। PM Gati Shakti, inclusive development, productivity enhancement, investment, sunrise opportunity and financing of investment. बहुत इंपॉर्टेंट बात है, फाइनेंस ऑफ इन्वेस्टमेंट कैसे किया जाएगा। पहले बात कर लेते हैं पीएम गति शक्ति की।
ठीक है। Elaborating the PM Gati Shakti, the finance minister said that it is transformative approach for economic growth, sustainable development. This approach is driven by 7 engines. कौन कौन से? रोड्स हो गए, railway, airport, ports, mass transports, waterways, logistic infrastructure. इन सब इनको मेन इंजन्स कहा गया है बेसिकली, और इन सबको आपस में इंटरलिंक किया जाएगा, कनेक्ट किया जाएगा in order to provide for better logistic services to the country, in order to have goods from point A to point B transferred. ठीक है, और इसमें सिर्फ अगर इसमें वर्ड लॉजिस्टिक यूज किया गया है तो लॉजिस्टिक सिर्फ गुड्स का नहीं होता, ठीक है, लॉजिस्टिक पीपल्स का भी तो होता है, पीपल्स, पीपल का भी तो होता है, ठीक है, लोग भी तो ट्रांसफर करते हैं एक जगह से दूसरी जगह। अब आगे देखो, all 7 engines will pull forward the economy in unison, the energies are supported by complementary roles of energy transmission. अब देखो आईटी इंडस्ट्री की हमने बात तो कर ली, है ना, रोड्स, रेलवे, एयरपोर्ट्स, क्या ये सब कुछ सिर्फ आसानी से कनेक्ट हो जाएगा? नहीं, इसके लिए बहुत से अलग-अलग कॉम्प्लीमेंट्री सेक्टर्स भी हैं, जैसे एक बहुत important sector IT sector, communication, water sewage, social infrastructure, ठीक है। और finally the approach is powered by clean energy and Sabka Prayas, the effort of central government and state government, private sector. सबका प्रयास का यहाँ मतलब है कि central government, state government and private sector तीनों इकट्ठे काम करेंगे and they will lead to huge job creation and entrepreneurial opportunities for all, specially the youth. चलो ये बात फिर भी बात की रही तो मतलब किसी ये पीएम गति शक्ति का ऐसा पॉइंट है, ऐसी, अ, ऐसा मिशन है जिसको अचीव करने के लिए सबके प्रयास की ज़रूरत है। सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर को मिल के काम करना पड़ेगा, ठीक है। Similarly, PM Gati Shakti master plan for expressways will be formulated by 2022 and 3 and facilitate faster movement of people and goods. ठीक है, एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज, बहुत important announcement that national highway network will be expanded by 25,000 kilometres, which is huge, बहुत बड़ी बात है। मतलब आने वाले वित्तीय वर्ष में 2022-23 में 20,000 करोड़ की लागत से 25,000 kilometre, 25,000 kilometres will be invested in the infrastructure, particularly of expressways. Expressways बनाए जाएँगे, 20,000 करोड़ रुपए लगाए जाएँगे, 25,000 किलोमीटर का एक्सप्रेसवे बनाया जाएगा। अब इसमें भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, through innovative ways of financing to complement the public resources. Public resource मतलब जो सरकार के रिसोर्सेज है उन्हें तो यूज किया ही जाएगा, बट पीपीपी मॉडल और भी कई व्हीकल्स यूज किए जाएँगे टू फाइनेंस द प्रोजेक्ट्स, ठीक है। अच्छा, अब इसमें बहुत इंपॉर्टेंट बात, अगर सड़कें बनेगी पीपल विल गेट जॉब्स, ठीक है, कंपनीज, बहुत सी कंपनीज होंगी जो कंपनीज इन प्रोजेक्ट्स को टेक ओवर करेंगी, ठीक है, चाहे वो पटेल इंफ्रास्ट्रक्चर हो, कोई भी एक्स वाई जेड कंपनी हो, ठीक है, मेरे दिमाग में बस उसी की एग्जांपल आई, तो वो लोगों को एम्प्लॉय करेंगे, तो it will create jobs, jobs will create further money and they will create consumption, consumption से क्या होगा, आर जीडीपी विल राइज।
देखो ना, जब भी हम budget को डिस्कस करें, थोड़ा सा हम budget से दूर होकर एक सिंपल कॉन्सेप्ट पर जा रहे हैं। जब भी सरकार ऐसी अनाउंसमेंट्स करती है, इसका पर्पस क्या है? सड़कें बनाएंगे तो जॉब्स बनेंगी, जॉब्स होंगी तो जीडीपी अपने आप इंक्रीज करेगी। ये कैसे करती है, इसके लिए हमारा जो जनरल स्टडी का कोर्स है उसमें वीडियोस बनी हुई हैं that how your jobs are directly linked to GDP, या कहीं पर अगर हम कोई हॉस्पिटल बनाने लग जाते हैं तो वहाँ से उस इलाके की ग्रोथ कैसे होती है, ठीक है, पर्टिकुलरली डिमांड कैसे क्रिएट होती है, तो उसके ऊपर भी लेक्चर्स बनाए हुए हैं। अ, चलो वापस आ जाते हैं topic. She added the contract for implementation of multi modal logistic parks at 4 location through PPP mode. PPP क्या होता है? पीपल पब्लिक पार्टनरशिप, ठीक है। Mode will be awarded. Basically चार पॉइंट्स, चार लोकेशंस चूज करी जाएंगी पूरे देश में जहां पर मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स पार्क्स बनाए जाएंगे, ठीक है, जहां पर बहुत एम्फेसिस दिया जाएगा सिर्फ लॉजिस्टिक्स को, लॉजिस्टिक एबिलिटीज को सिनर्जाइज करने के लिए, आपस में यूनिफॉर्मली, अ, सिंक करने के लिए, सिंक्रोनाइज करने के लिए, ठीक है। In railways the finance minister said the one station one project, बहुत ही, अ, क्या कहते हैं, अ, महत्वपूर्ण, महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट, ठीक है। हाउ इट इज मतलब वेरी इंपॉर्टेंट। देखो basically railway minister, uh, sorry finance minister ji ने ये कहा है कि रेलवे की हेल्प से we will identify some places, one station one product, और उस स्टेशन के ऊपर एक ही प्रोडक्ट के ऊपर, अ, एम्फेसाइज दिया जाएगा और उसको पॉपुलराइज किया जाएगा to help the local business and supply chains, ताकि आत्मनिर्भर भारत को भी वो मिले, क्या बोलते हैं उसे, अ, पंप मिले, ठीक है, और उससे वहाँ की जो लोकल इकोनॉमी है वो भी डेवलप की जाए। इसके लिए सरकार 2000 kilometre network of, uh, railway will be brought under the Kavach. अच्छा, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, ये जो 2000 किलोमीटर लिखा हुआ है ना, ऐसा नहीं है कि 2000 किलोमीटर नया डेवलप करेंगे, नहीं, it is already developed, but जो 2000 किलोमीटर ट्रैक है या 2000 किलोमीटर का जो रेंज है, इसको अच्छे से डेवलप किया जाएगा। इसके ऊपर नई पॉलिसीज, नए टेक्निक्स, टेक्नोलॉजीज इंप्रूवमेंट की जाएंगी सेफ्टी एंड कैपेसिटी ऑगमेंटेशन के लिए। बट ऐसा नहीं है कि 2000 किलोमीटर का ट्रैक ही नया बनाया जाएगा, ठीक है, जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग, अ, नेटवर्क है उसे एक, अ, कवच के अंडर लाया जाएगा। आगे देखो, और इन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट, अ, अनाउंसमेंट करी, वो 400, यहाँ लिखा है 400 new generation Vande Bharat train will be with a better energy efficiency and passenger, uh, passenger riding experience will be developed. Basically 400 Vande Bharat trains को और लॉन्च किया जाएगा, ठीक है, उनका यूजर एक्सपीरियंस बेटर किया जाएगा और उनको लोकली बनाया जाएगा। देखो जब लोकल मैन्युफैक्चरिंग होगी फिर वही साइकिल, जॉब्स, जीडीपी, कंजम्पशन, ठीक है।
आगे देखो, देश का किसान, एग्रीकल्चर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़। देखो आज भी जो हमारी इकोनॉमी है it is primarily agricultural economy. तो एग्रीकल्चरल इकोनॉमी के ऊपर मतलब budget में तो बहुत ज़्यादा expectations होती हैं, ठीक है। हाँ, बल्कि मैं budget के ऊपर ये कमेंट नहीं करना चाहूँगा कि अच्छा था बुरा था, क्या इसकी मतलब मिडिल क्लास का क्या रिजल्ट सीन रहा, कौन खुश रहा कौन दुखी रहा। हम ऑब्जेक्टिविटी से पढ़ते हैं, ठीक है। सिंपली इतना कि पॉइंट्स क्या रहे, क्या अच्छा रहा क्या बुरा रहा, आप देखें। एग्रीकल्चर फंड के ऊपर finance minister ji inform that chemical free natural farming, basically organic farming, will be promoted through the country with a focus on farmers land in 5 kilometers wide corridor along the river Ganga. जो रिवर गंगा है, देखो इसको आप जोड़ सकते हो नमामि गंगे, नमामि गंगे प्रोजेक्ट से भी। जो गंगा नदी है, नदी बह रही है, उसके पास जो ज़मीनें हैं, जो 5 किलोमीटर तक का जो एरिया है, 5 किलोमीटर, उसमें क्या किया जाएगा, आ, सरकार इसके ऊपर फोकस करेगी कि कम से कम वहाँ पर ऑर्गेनिक खेती हो, ठीक है। पर्पस क्या होगा, अब देखो अगर यहाँ पर जैविक खाद का इस्तेमाल इस्तेमाल होगा और केमिकल फ्री नेचुरल फार्मिंग होगी, ऑर्गेनिक फार्मिंग होगी, तो जाहिर सी बात है यहाँ पर गंगा में पोल्यूशन भी कम होगा, तो it will also help the Namami Gange project, ठीक है, and it will also promote the organic farming, वो तो है ही है। ऑल ओवर जो बात है वो ये है कि सरकार ऑर्गेनिक फार्मिंग को सपोर्ट कर रही है, ठीक है। आगे आ जाओ, किसान ड्रोन्स। किसान ड्रोन्स क्या है? Basically use of drone technology to monitor the farming, है ना, या आप ड्रोन टेक्नोलॉजी का और उपयोग कहाँ सकते हो फॉर स्प्रेइंग इंसेक्टिसाइड, न्यूट्रिएंट्स और अलग अलग चीज़ें, ठीक है। और इसके ऊपर अलग से ध्यान दिया गया, इसके लिए सब्सिडीज भी दी जाएंगी। Uh, 2023 has been announced as international year of millets. Millets जो होते हैं उनके ऊपर सरकार इंपॉर्टेंट फोकस दे रही है because 2023 has been announced as the international year of millets. इसके लिए सरकार क्या कर रही है, मिलेट की जो प्रोडक्शन है उसके लिए इंसेंटिवाइज कर रही है। If you want to brand your millet products तो उसके लिए भी सरकार आपको सब्सिडी दे रही है और कम से कम हेल्प तो कर ही रही है, ठीक है। आगे बढ़ो। Nirmala Sitharaman ji implemented of Ken Betwa link. अच्छा, ये केन बेतवा लिंक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है। एस्टिमेटेड कॉस्ट ऑफ 44,000 करोड़, 45,000 करोड़ ही मान लो, तो क्योंकि कितनी की एस्टिमेटेड कॉस्ट बढ़ जाती है, तो 45,000 करोड़ रुपए बहुत बड़ी रकम होती है। तो 45,000 करोड़ रुपए की जो लागत से केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट बनाया जाता है। केन बेतवा है क्या? बेसिकली जो यमुना बहती है, यमुना की दो ट्रिब्यूटरीज हैं, ठीक है, जो मध्य प्रदेश एमपी से ओरिजिनेट होती हैं, दोनों को आपस में लिंक किया जाएगा। ये ऐसा नहीं है कि मैप बना रहा हूं मैं, मैं आपको सिंपली समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। Map can be different, map is different even. तो जो यमुना है, जो यमुना बहती है, उसकी दो ट्रिब्यूटरीज हैं, कौन कौन सी? एक केन रिवर, एक बेतवा रिवर। इन दोनों को आपस में लिंक किया जा रहा है ताकि जो बीच में बुंदेलखंड रीजन है, बुंदेलखंड एक ऐसा रीजन है विच इज ड्रॉट प्रोन, है ना, सूखे की वहां पर चांसेस है, तो उनको हेल्प मिलेगी इस लिंकेज प्रोजेक्ट से और लगभग 9 लाख हेक्टेयर फार्मर लैंड इसको ड्रिंकिंग और वाटर सप्लाई दी जा सकेगी। वाटर सप्लाई ड्रिंकिंग तो कम बात है, इरिगेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इरिगेशन भी बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा यहाँ पे। इसके अलावा इनके ऊपर दो डैम्स बनाए जाएंगे which will be of 103 megawatts and 27 megawatts of solar power supply, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, इसके बाद budget, तो budget budget के अलावा भी इसके ऊपर बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ रखें, ध्यान रखें। सिर्फ केन बेतवा नहीं, इसके अलावा पांच और प्रोजेक्ट्स भी हैं, ठीक है। जैसे कावेरी के बारे में है, कावेरी को भी किसी, आ, मैं नाम भूल रहा हूँ उस रिवर का, उनको भी आपस में लिंक किया जाएगा। सरकार उनके ऊपर काम कर रही है। ऐसे प्रोजेक्ट्स में इशू क्या होता है कि जो स्टेट्स होती हैं, है ना, जैसे मान लो आ, सतलुज यमुना लिंक नहर है, पंजाब और हरियाणा का इशू है, तो उसमें दो पार्टीज होगी, पंजाब एंड हरियाणा, अलग अलग पार्टीज, अलग अलग गवर्नमेंट्स, तो कई बार इशू क्रिएट्स हो जाते हैं, उनको टाइम लगता है सॉल्व करने में। आगे देखो, allocation of 4300 crore in revise sorry revenue, ये क्या है, अच्छा revise estimates 2021 and 22 and 1400 crore in 2022 and 23 have been made in this projects. अच्छा ड्राफ्ट ऑफ, अच्छा मैंने ध्यान नहीं दिया, लिखा ही तो हुआ है यहाँ पे फाइव रिवर लिंक्स, ठीक है, गोदावरी कृष्णा, पेनार कावेरी, है ना, दाम दमन गंगा पीर पंजल, पिंजल, पारी और तापी नर्मदा, इन सबको आपस में कनेक्ट किया जाएगा। कंसेंसस रीच होगा जब among the beneficiary state, centre will provide supports for the implementation. चलो आगे बढ़ते हैं। The finance minister underlined that emergency credit line guarantee scheme, जब कोविड आया, ठीक है, कोविड ने सबसे ज़्यादा नुकसान जो पहुंचाया वो MSMEs, micro small and medium enterprises को पहुंचाया, ठीक है। एमएसएमईज क्या होते हैं, जो छोटे उत्पादक हैं, छोटे प्रोड्यूसर्स हैं, छोटे छोटे काम कर रहे हैं, छोटे छोटे से मेरा काम मतलब छोटी फैक्ट्रीज हैं, ठीक है। तो ऐसे लोगों को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ because they are emerging, उनका अभी बेस उतना बड़ा नहीं होता है, they are not financially strong enough to survive a complete lockdown. तो जो लॉकडाउन की इश्यू हालात पैदा हुए कोविड के कारण, उससे एमएसएमईज का बहुत नुकसान हुआ। तो इसीलिए सरकार emergency credit line guarantee scheme लेके आई थी। तो इसके संदर्भ में प्रधान सॉरी फाइनेंस मिनिस्टर जी ने कहा है that it will be extended up to March 2021। इसमें बहुत पैसा लगा रही है सरकार। She inform that guarantee cover will be expanded by 50,000 crore to total cover of 5 lakh crore, 5 lakh crore तक का कवर दिया जाएगा। अब ये टोटल एमएसएमई सेक्टर को समझना है, ऐसा नहीं कि किसी इंडिविजुअल को थोड़ी देंगे। तो 5 लाख करोड़ का जो कवर दिया जा रहा है टोटल एमएसएमई सेक्टर को दिया जा रहा है, एमएसएमई, ठीक है।
आगे देखो, Similarly, credit guarantee trust for micro, small and medium, uh, sorry, micro and small enterprises scheme will be revamped with the requisition of infusion fund. इसमें भी फंड इन्फ्यूज किए जाएंगे, क्रेडिट दिया जाएगा दो लाख करोड़ तक का, ठीक है। आगे देखो, She informed that raising and accelerating MSME performance program will outlay 6,000 crore over 5 years will be rolled out to make MSME sector more resilient, competitive and efficient. MSME sector में पाँच, सॉरी, छः हज़ार करोड़ इन्फ्यूज़ किए जाएंगे अगले पाँच साल में। एक रैंप प्रोग्राम बनाया जाएगा जिससे वो असेस करेंगे और उनको बढ़ने में, जो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं उनको बढ़ने में हेल्प करेंगे। इसके लिए ऑलरेडी वैसे कई, अ, कह लो उद्यम हो गया, ठीक है, उद्यम एक पोर्टल है, ई श्रम एक पोर्टल है, असीम एक पोर्टल है, इनको आपस में इंटरलिंक किया जाएगा। ई श्रम पोर्टल फॉर एग्जांपल क्या है, ये लेबर मिनिस्ट्री के द्वारा चलाया जाता है। इसमें क्या है, you, uh, register yourself as a labourer और सरकार आपको डीबीटी स्कीम के द्वारा कुछ पैसे पहुंचाती है, आपकी वित्तीय सहायता करती है, ठीक है। इसके अलावा बहुत important, dwelling on the subject of skill development and quality education, the finance minister state startup will be purported to facilitate drone Shakti through various applications of drone as a service. Drone as a service कैसे? जैसे मान लो जो आपकी ई कॉमर्स कंपनी है, they can use as, as a delivery service, है ना, जो आई थिंक कुछ ही समय पहले ऑस्ट्रेलिया में भी करके देखा गया, इंडिया में भी कॉन्सेप्ट है, तो इसके ऊपर काम चल रहा है दैट जो पहले अभी आपके जो ड्रोन पैकेजेस हैं, सॉरी ड्रोन नहीं, जो आपके अमेजोन पैकेजेस हैं, they will be directly delivered to you by drones. और क्या सर्विसेज हो सकती हैं ड्रोन एज अ सर्विस की, जैसे हम पहले पढ़ के आए हैं, अ, किसान ड्रोन, उसमें क्या है, you can use drone technology या ड्रोन्स टू स्प्रे, है ना, स्प्रे इंसेक्टिसाइड्स या मॉनिटर कर सकते हैं, बहुत से अलग अलग यूजेस हो सकते हैं। In selected I T Is, I T Is इसको आई आई टी से कंफ्यूज ना कर लेना, in all states they require course for skilling will be started. साढ़े सात सौ के करीब वर्चुअल लैब्स बनाई जाएंगी, लर्निंग एनवायरनमेंट बनाया जाएगा। बेसिकली आईटीआई का जो नेटवर्क है, आईटीआई की जो इंफ्रास्ट्रक्चर है पूरे देश में, जो स्टेट्स में अलग-अलग आईटीआईज हैं, उनको यूज़ किया जाएगा और अलग-अलग, आ, क्या बोलते हैं उसे, स्किल प्रोग्राम्स लाए जाएंगे to increase the critical thinking capabilities of the students. और क्या कहा गया, Pandemic induced closure of schools, children, particularly in rural areas and those from scheduled caste and scheduled tribe. अच्छा, यहाँ पर scheduled caste और scheduled tribe में उलझने की ज़रूरत नहीं है, स्कूल सारे ही बंद हैं, चाहे वो जनरल कैटेगरी के बच्चे हों, चाहे एससी कैटेगरी के बच्चे हों, ओबीसी हों, it doesn't make any difference, school सभी के लिए बंद है। यहाँ पर वर्ड ज़्यादा बेटर रहेगा पुअर। पुअर पीपल और poor students are more impacted because they didn't had access to internet और टू मोबाइल फोन्स ताकि वो अपनी क्लासेस लगा सके, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, लगभग दो साल से यह स्कूल्स बंद पड़े हैं, तो पूरी जनरेशन है जो ना, उसकी एजुकेशन सिस्टम पर असर पड़ा इसका।
और ये असर लॉन्ग लास्टिंग इम्पैक्ट छोड़ेगा। तो सरकार इसके लिए अलग अलग कोशिशें कर रही है, देखते हैं आगे क्या होता है। Thus to impart supplementary teaching and build a resilient mechanism for education delivery, सरकार ने एक बहुत अच्छा प्रोग्राम लॉन्च पहले भी किया था, इसको एक्सपैंड किया गया है। ई विद्या, पीएम ई विद्या पहले से चल रहा एक प्रोग्राम है जिसको एक्सपैंड किया जाएगा। पहले क्या था, बारह चैनल्स चलते थे, ठीक है, जिसके ऊपर सप्लीमेंट सॉरी क्लास वन से ट्वेल्थ के लिए मैथ, इंग्लिश, हिंदी, साइंस सब कुछ पढ़ाया जा रहा था। अब अलग अलग रीजनल लैंग्वेजेस में भी पढ़ाया जाएगा, दो सौ के करीब चैनल चलाए जाएंगे, जिसमें मान लो आप हिंदी में, कन्नड़ में, मलयालम में, पंजाबी में, ठीक है, अलग अलग लैंग्वेजेस में जो रीजनल लैंग्वेजेस हैं उनमें सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा जो इस साल नई अनाउंसमेंट और बहुत ही इम्पॉर्टेंट भी और अलग भी, ठीक है, digital university will be established to provide access to students across the country country for world class quality universal education with a personalized learning experience at their doorstep. जैसे इग्नू है, Indira Gandhi national open university है ना, वो बाकी यूनिवर्सिटी से थोड़ी अलग है, वैसे ही बिल्कुल ही अलग से एक डिजिटल यूनिवर्सिटी बनाएगी दैट विल हैव फिजिकल, मतलब फिजिकल नहीं होगी, ऑनलाइन होगी यूनिवर्सिटी, ठीक है। इसकी जो भी क्लासेस चलेंगी, जो भी टेस्ट होंगे, डिग्रीज ड्रॉप डिग्रीज दी जाएंगी, सब कुछ ऑनलाइन होगा। Your basically your education will be at your door step, education आपको होम डिलीवर्ड मिलेगी, ठीक है। तो this is also a part of digital India. क्या कर रहे हैं मोदी जी का एक वही तो इम्पॉर्टेंट है डिजिटल इंडिया, ठीक है। डिजिटल इंडिया लाना है भारत में, हर व्यक्ति के पास इंटरनेट एक्सेस होना चाहिए, अच्छा मोबाइल फ़ोन होना चाहिए, ताकि वो अच्छे से एजुकेशन को अफोर्ड कर सके और सस्ती एजुकेशन को अफोर्ड कर सके। अच्छा, digital education is always affordable, more or less affordable. क्यों? डिजिटल जो इंडिया है, सॉरी डिजिटल इंडिया नहीं, डिजिटल एजुकेशन होती है, उसमें आपका इंफ्रास्ट्रक्चर का जो यूज़ है वो कम होता है, आपका डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर यूज़ होता है वहाँ पे, ठीक है। फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर कम होता है, इसलिए डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर की जो कॉस्ट है वो कम रहती है, तो अफोर्डेबल रह पाती हैं चीज़ें। आगे बढ़ते हैं। The university will be built on a network hub spoke model with a hub building cutting edge ICT experts. Under Ayushman Bharat Digital Mission, an open platform for national digital health ecosystem will be rolled out. एक पोर्टल बनाया जाएगा, एक इकोसिस्टम डेवलप किया जाएगा जिसको आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन से कनेक्ट किया जाएगा। क्या काम होगा इसका? हेल्थ प्रोवाइड करना, हेल्थ फैसिलिटीज़ के यूनिक फैसिलिटीज़ के आइडेंटिफाई करना, एक कंसेंट फ्रेम बनकर फ्रेमवर्क बनाना और universal access to health facilities. Basically हर इंसान के पास जो भी भारत का नागरिक है, हेल्थ फैसिलिटीज़ का एक्सेस हो, उसको हेल्थ सर्विसेज मिले, एक क्लिक पे मिले, ठीक है, उसके बारे में काम किया जाएगा। The finance minister said the pandemic, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट थी और ये थोड़ी सेंसिटिव अनाउंसमेंट भी थी। कैसे?
पेंडेमिक ने जो हमारी इकोनॉमी के ऊपर असर डाला है वो तो डाला ही है, ठीक है। क्या हुआ, कोविड आया जी, कोविड आया तो लॉकडाउन हो गया। अब जो लॉकडाउन हुआ, लॉकडाउन ने हमारी जो इकोनॉमी की कमर तोड़ी वो तो ठीक ही है, ठीक है। उसके अलावा मेंटल हेल्थ, क्यों? अब सोच के देखो यार, मैं हूँ, आप हूँ, कोई भी पर्सन हो, X Y Z, they have a habit of going out of home, है ना। हमें आदत है कि हम सोशलाइज करते हैं, we are social human being, है ना। ह्यूमन बीइंग है तो सोशल है, सोशल बीइंग है तो लोगों से मिलेंगे तभी सोशल हो पाएंगे। अगर लॉकडाउन लगा है तो घर में फंसे बैठे हैं, ना किसी से मिल पा रहे हैं। कई बच्चे ऐसे थे जो पीजीज में रहते थे, हॉस्टल्स में रहते थे, वो वहीं के वहीं फंस गए। जैसे मैं खुद, है ना, एक दूसरी स्टेट में था, मैं वहीं फंसा रहा काफ़ी टाइम तक लॉकडाउन के दौरान। तो ऐसे में क्या हो पाता है, ना तो आप किसी और से मिल पा रहे हैं, ना आप अपने घर वालों से मिल पा रहे हैं, बस फ़ोन ही है आपके पास। That resulted into a very hazardous कहना तो सही नहीं होगा, पर ओवरऑल हमारी मेंटल के, मेंटल हेल्थ के ऊपर काफ़ी बुरा असर पड़ा। तो उसके लिए सरकार एक नेशनल टेलीमेंटल हेल्थ प्रोग्राम चलाएगी for better access to quality mental health consulting, जिसके लिए 23 टेलीमेंटल हेल्थ सेंटर्स चलाए जाएंगे with N I M H N S being nodal center for international, uh, sorry and International Institute of Information Technology and Broadcast, ये टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे। और ओवरऑल बेसिकली यहाँ पर ध्यान देने बात यह है कि मेंटल हेल्थ के लिए सरकार कुछ कर रही है और 23 इंस्टीट्यूशंस, इंस्टीट्यूशंस तो नहीं, कॉल सेंटर्स की तरह एक mental health centers of excellence will be implemented, will be established, better word, ठीक है। इसके अलावा आ जाते हैं जी हर घर नल से जल। बेसिकली जो मैंने पहले भी आई थिंक बात करी है, इसके लिए सरकार 60,000 करोड़ एलोकेट किए गए हैं या बेसिकली स्पेंड करेगी सरकार आने वाले समय में। हर घर में नल से जल पहुंचे, ठीक है, ये सरकार की कोशिश है। Household five thousand five, sorry five point five crore households were provided tap water in last two, two years itself. और आने वाले समय में हमारी कोशिश है कि लगभग साढ़े आठ लाख, सॉरी, साढ़े आठ करोड़ लोगों को मिले। ऐसे ही 2022-23 में will be complemented identified and PM Awas Yojana. PM Awas Yojana क्या है? सिंपली है आवास, बेसिकली हाउसेस की बात हो रही है। हाउसेस क्या, people who are not able to buy their own houses और afford their own houses, they will be given subsidies by the government to buy a house, और सस्ते घर बेसिकली उनको प्रोवाइड किए जाते हैं। इसके लिए सरकार अलग-अलग जगहों पर, खासकर मेट्रो सिटीज़ में और अलग-अलग पूरे देश में ही, ठीक है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ मेट्रो सिटी, मेट्रो सिटीज़ में ज़्यादा फोकस करके, क्योंकि वहीं पर हाउसेस की ज़्यादा दिक्कत होती है, स्लम बन जाते हैं, तो स्लम्स को हटा के वहाँ पर हाउसेस बनाए जा रहे हैं और पीएम आवास योजना इसके लिए बहुत अच्छा काम कर रही है। तो इसमें और हाउसेस बनाए जाएंगे और लगभग 48,000 करोड़ रुपए की लागत से government will help the poor people who could not afford house earlier, but now they will have subsidies and so other benefits. आगे देखते हैं, ये बहुत important scheme prime minister's development initiative for north east. North east हमेशा ही हमारे देश का एक ऐसा हिस्सा रहा है, हालांकि ये बात सुनने में भी अच्छी नहीं है, पर ये हमारे देश का एक ऐसा हिस्सा रहा है जो थोड़ा सा अलग रहा है या वहाँ पर डेवलपमेंट प्रोसेस नहीं हो पाया है। क्यों नहीं हो पाया है? सिंस इट इज़ मतलब ना क्या बोलते हैं उसे, पर्वत श्रृंखलाएं हैं वहाँ पे, तो जो भी पहाड़ी इलाके होते हैं, माउंटेनियस रीजन्स होते हैं, वहाँ पर डेवलपमेंट हमेशा ही टफ रहती है। क्यों टफ रहती है? क्योंकि आपका कहीं पर अप्रोच करना, पहुंचना, लॉजिस्टिक बेसिकली बहुत टफ हो जाती है। तो उसके लिए सरकार काम कर रही है और पीएम डिवाइन के नाम से एक प्रोग्राम लॉन्च किया जाएगा जो फंड करेगा इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट के लिए और पीएम गति शक्ति के साथ काम करेगा social development projects based on the felt need to the east, ठीक है, north east. Initial allocation of 15,000 crore will be enable livelihood activities, लोगों को रोजगार मिले इसके लिए 1500 करोड़ रुपए पहले फेज में एलोकेट किए जाएंगे या यूज़ किए जाएंगे, उसके बाद गैप्स को बढ़ते जाएंगे, सॉरी गैप्स को भरते जाएंगे। आगे देखो, इन 2022 100%, बहुत 100% of 1.5 lakh post office will come under the core banking system. अब इसको ना ज़रा ध्यान से समझ लो, ज़रा सा ध्यान से सुन जाते हैं। हर बैंक, सॉरी, हर जो गांव होता है ना, जो रूरल एरिया है, मान लो देयर इज अ विलेज, तो लगभग हर विलेज में जो बड़े होते हैं, थोड़े से बड़े होते हैं, अगर दो छोटे विलेज हैं तो उनके लिए एक, हर विलेज में एक बीओ होती है, ब्रांच ऑफिस होता है या बीपीओ, इसे ऐसे लिख लेते हैं बीपीओ, ब्रांच पोस्ट ऑफिस। तो इन ब्रांच ऑफिस में एक कर्मचारी बैठते हैं, तो उनको क्या दिए गए हैं, उनको मोबाइल्स प्रोवाइड किए गए हैं जो सरकार द्वारा दिए जा रहे हैं या दिए जा चुके हैं और आने वाले वित्तीय वर्ष में और पूरे 100% को कर दिए जाएंगे। तो मोबाइल से क्या होगा, कोर बैंकिंग सोल्यूशन। अब मान लो आपका किसी भी बैंक में, एसबीआई में हो चाहे एचडीएफसी में हो, ठीक है, किसी भी खाता हो, किसी भी बैंक में खाता हो, आपको उसके लिए उस पर्टिकुलर बैंक के एटीएम में जाने की ज़रूरत नहीं है। या ऐसा नहीं है कि आप एसबीआई से पैसे निकालने हैं, पहले शहर जाना पड़ेगा, फिर वहाँ पर एटीएम ढूंढेंगे और पैसे निकालेंगे, नहीं, it doesn't have to work this way. आपका अकाउंट अगर आपके आधार कार्ड से जुड़ा हुआ है तो आप अपना आधार कार्ड देंगे, अपना मोबाइल नंबर से अपने आप को वेरीफाई करवाएंगे, उस पर ओटीपी आएगा, या उसके अलावा जो आपका फिंगरप्रिंट है, ठीक है, आधार का बेसिकली क्या है, they have your biometric database. तो बायोमेट्रिक, बायोमेट्रिक में आपका फिंगरप्रिंट ही यूज़ हो सकता है, क्योंकि हर बीपीओ पे रेटिना स्कैनर भी नहीं रखा जा सकता है ना। तो जो सस्ती चीज़ है फिंगरप्रिंट, उसको प्रोवाइड किया गया है और फिंगरप्रिंट्स को यूज़ करके आप अपने आप को वेरीफाई कर सकते हैं एंड यू कैन विड्रॉ, देखो ध्यान से, you can withdraw any amount from your any account which is connected to Aadhaar card. So basically they have turned every BPO into a ATM.
समझ आई बात? ऑल ओवर इसी तो कोर बैंकिंग सोल्यूशंस कहते हैं, कोर बैंकिंग सिस्टम किए जा रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा जो पोस्ट ऑफिस है इसको भी थोड़ा एडिशनल पॉइंट कर लेते हैं। इनका अपना इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक है, ठीक है, ये भी उस पर भी आप पैसे जमा करवा सकते हैं। जो पेमेंट बैंक होते हैं जिनकी कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होती, जैसे पेटीएम है ना, पेटीएम का आता है, एयरटेल, एयरटेल का अपना पेमेंट बैंक है। ऐसे ही इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक भी एक डिजिटल सॉरी पेमेंट बैंक है जिसकी कोई फिजिकल ब्रांच तो नहीं है, बट हर बीपीओ अपने आप में उसकी ब्रांच है, ठीक है। This will helpful sorry specially for farmer and senior citizen in the rural areas. अब जो ये पूरी सिस्टम है, अब देखो कोई भी पर्सन है, मान लो कोई एक्स वाई जेड पर्सन है, उसको विलेज से शहर जाना पड़ता है, एटीएम से पैसे निकालने पड़ते हैं, उसका अब जमा करने का काम भी, चाहे वो आरडी हो, एसबी हो, कोई भी हो, एफडी हो, टीडी हो, कुछ भी हो, जमा करने का काम और पैसे विड्रॉ करने का काम किसी भी बैंक खाते से, देश के किसी भी बैंक में आपका खाता हो, किसी भी स्टेट में, किसी भी जगह पर आपका खाता हो, बस वो आधार कार्ड से जुड़ा हो, यू कैन विड्रॉ। तो आपका सारा काम अब बैंक के ही डाकघर में हो सकता है, पैसे जमा भी विड्रॉ भी। This is how government is focusing on banking systems and enabling financial inclusion of the rural people, ठीक है। आगे देखो, To mark 75 years of independence, the government has proposed to set up 75 digital banking units in 75 districts of the country by scheduled commercial bank. इसके अलावा बिल्कुल यार डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स पहले से हैं जो पोस्ट पेमेंट बैंक है ना, तो 75 बैंक्स और ऐड किए जाएंगे, बैंकिंग डिजिटल यूनिट्स ऐड की जाएंगी, ठीक है, in 75 districts. This is in accordance with the 75 years of independence. इसके अलावा तीन चार दिन budget से पहले भी ये अनाउंसमेंट हो गई थी, पर budget में इसे दोबारा अनाउंस किया गया, इशुएंस ऑफ ई पासपोर्ट। अब आपको जो पासपोर्ट मिलेंगे उसके ऊपर एक चिप लगी होगी जिसमें आपका डेटा या फिर technology will be rolled out, ठीक है। डेटा आपका कलेक्ट होगा कि आप कौन से देश में गए हो, पूरा डेटा आपका डिजिटली अवेलेबल होगा। पहले क्या होता था, पासपोर्ट है, पासपोर्ट पे सब लिखा होता कि यहाँ जन्मे हैं, है ना, आप यहाँ के रहने वाले हैं, सब कुछ बेसिकली। तो अब ई पासपोर्ट्स होंगे, उसमें चिप होंगी। जैसे पहले यार आरसी होती थी, है ना, गाड़ी की आरसी, अब उसमें भी चिप आने लगी। आपका ड्राइवर लाइसेंस है, उसमें भी चिप आने लग गई। तो ऐसे ही अब पासपोर्ट में भी चिप आएगी। आगे बढ़ते हैं। The finance minister announced that for developing India's specific knowledge in urban planning, the deliver certified training in the areas and existing academic institution in different regions will be designated as center of excellence, and these centers will be and, uh, provided with the 250 crores each. Animation हो गए, विजुअल इफेक्ट्स हो गए, गेमिंग इंडस्ट्री, गेमिंग इंडस्ट्री एक बूमिंग इंडस्ट्री है। इवन कोरिया, कोरिया जैसी countries they are investing huge amounts on gaming industry. क्यों?
जैसे हम 5G के ऊपर इन्वेस्ट कर रहे हैं, वैसे गेमिंग इंडस्ट्री के ऊपर भी इन्वेस्ट किया जाना चाहिए because it's a booming industry. एक बहुत बड़ी इकोनॉमी है गेमिंग इंडस्ट्री। गेमिंग इंडस्ट्री अब धीरे धीरे मेटावर्स में चेंज होती जा रही है, या मेटावर्स से भी कह लो आप ऑगमेंटेड रियलिटी में चेंज होती जा रही है। Now games are way too different that we use to play in our childhood, है ना। हम जो बचपन में मारियो खेलते थे वो तो बेचारी क्या ही थी, अब उसके मुकाबले जो आज गेम्स आती हैं, चाहे आप उसको वी आर वर्चुअल रियलिटी से जोड़ के देख लें, जो वी आर सेट हेडसेट आते हैं, ये उसके सैमसंग के आते हैं और अलग अलग कंपनीज के आते हैं, ओवरऑल वर्चुअल रियलिटी में चेंज हो गई और गेमों का जो गेम्स का जो लेवल है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो इसको, इस बढ़ती इंडस्ट्री को कैश करने के लिए सरकार इसके ऊपर भी पोटेंशियल देख रही है कि इसमें यूथ को एम्प्लॉय किया जा सकता है। इसके लिए ए वी जी सी प्रोग्राम लाया जाएगा और टास्क फोर्स बनाई जाएगी। ऑल स्टेक होल्डर, स्टेक होल्डर कौन हो सकते हैं? जो गेमिंग कंपनीज हैं उनके साथ रिकमेंडेड वे में एक डोमेस्टिक कैपेसिटी बनाई जाएगी कि ताकि हम डोमेस्टिक लेवल्स पे गेम्स को डेवलप कर सकें और इवन ग्लोबल डिमांड्स को भी मीट कर सकें, वर्ल्ड लेवल, वर्ल्ड क्लास की गेम्स बना सकें। जैसे अभी के रिसेंट एग्जांपल ले लो आप, पबजी है ना, पबजी वैसे तो आई थिंक बैन है, मुझे नहीं पता, मैंने कभी खेली नहीं है कि ये चलती है या नहीं चलती, but as as of all नहीं, it is very interesting game है ना, इसका बहुत न्यूज़ भी बनी रहती है। तो पबजी वॉज बैंड, इसके बदले में आई थिंक फ्री फायर एक करके एक गेम आ गई थी, या फौजी करके एक गेम आ गई थी, जो लोकल मेड है, जो इंडिया में बनाई गई हैं, डेवलप की गई हैं। तो government is basically focusing on development of gaming industry और विजुअल इफेक्ट, एनिमेशन सब के ऊपर, ठीक है। आगे देखो, बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़, 5G मोबाइल सर्विसेज। सरकार के पास अधिकार क्षेत्र होता है या कह लो उनके पास स्पेक्ट्रम होता है, ठीक है। स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रम बेसिकली क्या है? स्पेक्ट्रम है कि सरकार अलाउ करेगी for any company X Y Z कि वो अपना जो सारा डेटा ट्रांसमिशन है वो किसी एक फ्रिक्वेंसी, ठीक है, फ्रिक्वेंसी कोई मेगाहर्ट्ज़ या कोई जितना भी गीगाहर्ट्ज़ के ऊपर अपनी फ्रिक्वेंसी के ऊपर अपना नेटवर्क सेटअप कर सके। तो जो सेटिंग अप ऑफ नेटवर्क है वो तो अलग बात है, पर जो सेट करने के राइट्स हैं, अधिकार हैं, है ना, वो लाइसेंस लेना पड़ेगा, उसको हम सरकार से लेंगे और उसको बोलते हैं स्पेक्ट्रम, ठीक है। बड़ी सिंपल सी डेफिनेशन, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते। अब इस मोबाइल जो फोर जी थ्री जी ये तो पहले से ही चले थे, टू जी सेक्टर जो टू जी घोटाला हुआ था वो भी आपको अगर याद हो तो। अब फाइव जी आ रहा है, तो फाइव जी मोबाइल सर्विसेज का अगले साल आ, क्या किया जाएगा, बिडिंग प्रोसेस से उसको बेचा जाएगा और बहुत से पैसे इकट्ठे किए जाएंगे। A scheme for design led manufacturing will be launched to build a strong ecosystem for 5G as a part of production linked incentive.
अच्छा, इसके अलावा जैसे मैंने पहले भी आई थिंक लेक्चर में बात करी कि आत्मनिर्भर भारत, आत्मनिर्भर भारत के चलते जो डिफेंस प्रोक्योरमेंट करते हैं हम, मतलब जो हम अलग अलग कंट्री से मशीनें, मिसाइल्स, कुछ भी एक्स वाई जेड, हेलीकॉप्टर्स, राफेल हो गया, ठीक है, अपाची हेलीकॉप्टर हो गया, डब्ल्यू टू वन हो गया, तो ऐसे जो प्रोक्योरमेंट्स करते हैं, गवर्नमेंट ने कहा है कि सॉरी जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर जी हैं उन्होंने अनाउंस किया है कि उनको हम रिड्यूस करेंगे, इंपोर्ट्स को कम किया जाएगा और आत्मनिर्भर भारत के चलते इन इक्विपमेंट्स को हम आर्म फोर्सेस के लिए जो बनाते हैं 60% of the capital procurement budget will be earmarked for the domestic industry. हम डोमेस्टिक इंडस्ट्री से खरीदेंगे, चाहे फिर वो राइफल्स हों, बंदूक की गोलियां हों, चाहे अलग अलग कंपनीज का कुछ भी हो, है ना, तो वो डीआरडीओ से हो सकता है, आपकी मिसाइल्स हो सकती हैं, वो आपकी जो लोकल कंपनीज है, प्राइवेट कंपनीज है, उनको भी ध्यान में दिया जाएगा और आर एन डी के ऊपर पैसा अच्छा खासा खर्चा जाएगा। Referring to sunrise opportunity the finance minister said, देखो जो मैंने बिल्कुल पहले जो फाइनेंस मिनिस्टर की फोटो दिखाई थी उसी स्टेटमेंट को यहाँ पर टेक्स्ट के रूप में बताया गया है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है ना, जीनोमिक्स, फार्मास्यूटिकल, ग्रीन एनर्जी, इन सब के ऊपर सरकार बहुत अच्छे से फोकस करेगी। To facilitate the domestic manufacturing and ambitious goal of 280 gigawatts of installed solar capacity by 2030. 2030 तक हमारी कोशिश है कि हमारी जो सोलर कैपेसिटी है वो 280 गीगावाट्स के आसपास चली जाए, ठीक है, विच इज़ वेरी ह्यूज, बहुत बड़ा एम्बिशन है ये। आ, इससे जुड़ी हुई एक चीज़ है international solar alliance. International solar alliance एक एजेंसी है, एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर की ग्रुपिंग है कह लो कई कंट्रीज़ की, जिसमें इंडिया भी मेंबर है, इवन फाउंडिंग मेंबर है। तो इसी के चलते मोदी जी को एक इंटरनेशनल चैंपियंस ऑफ अर्थ करके अवार्ड भी मिलेगा, मिला था, ठीक है। इस चीज़ों को हमेशा याद रखते होते हैं और आपको कोशिश करनी है कि जिसके बारे में भी पूरे लेक्चर के दौरान डिस्कस किया जाए, हर उस चीज़ के बारे में पढ़ लिया जाए। जैसे अगर आप पढ़ते हैं कि solar alliance, sorry solar panels, तो सोलर पैनल्स से आपको पता होना चाहिए सरकार अगर 280 गीगावाट्स के ऊपर काम कर रही है तो उसके लिए सरकार ने पहले I S A international solar alliance इसके ऊपर भी काम किया था। ठीक है, one country one world one grid, ये भी एक कॉन्सेप्ट लाया गया था जो मोदी जी ने सजेस्ट किया था। इसी के लिए उन्हें चैंपियंस ऑफ अर्थ अवार्ड भी मिला था। तो इन सभी चीज़ों को आपको कनेक्ट करना आना चाहिए, ठीक है। बाकी हम आ जाते हैं टॉपिक पर। एन एडिशनल एलोकेशन ऑफ लगभग बीस हज़ार crore production linked incentive for manufacturing of high efficiency modules. कौन से मॉड्यूल्स? जो बड़े बड़े सोलर पैनल नहीं होते, ठीक है, उन सोलर पैनल्स को और ज़्यादा एफिशिएंट बनाया जाए, उनमें और ज़्यादा टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट की जाए, लेड पोल्यूशन कम किया जाए, overall fully integrated manufacturing units बनाई जाए, इसके ऊपर काम किया जाना चाहिए, इसको सरकार सब्सिडाइज करेगी। The finance minister stressed that public investment must contain sorry must continue to take lead and pump prime the private investment. अच्छा, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बात करनी चाहूँगा मैं, ठीक है। सरकार ने क्राउड इन की बात करी है। Crowd in basically, crowd in होता है जब आपके जो लोकल प्राइवेट इंडिविजुअल्स हैं, है ना, जो प्राइवेट इंडिविजुअल्स हैं, मैं हो गया, आप हो गए, हम इन्वेस्ट करें, ठीक है। हम इन्वेस्ट क्यों करेंगे? अगर हमें कोई बेनिफिट दिखेगा तो government is taking more and more measures ताकि जो हमारा क्राउड इन इफेक्ट है वो कंटिन्यू रहे, क्राउड आउट ना हो। This has increased more than 2.2 expenditures of this. Uh, the outlay will be 2.9% of the GDP with the investment taken together. Grant in aids to state with effective capital expenditure of the central government is estimated to be 10.68 lakh crore, which will be about 4.1% of GDP. बहुत बड़ी बात है ये। ये बात मैंने पहले ही बताई है। As a part of government, so overall borrowing, ठीक है, government will roll out green bonds. Government green bonds launch करेगी। सरकार क्या करती है, देखो, government of India, government of India bonds launch करती है। ये जेम्स बॉन्ड नहीं है, ये फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है। सरकार क्या कहती है, अब, अब आप एक्स वाई जेड या एक्स जेड मान लो आप हो यहाँ पे यार, यहाँ पे आप यू है ना, आप पर्सन हो। गवर्नमेंट क्या कहती है कि सर आप मेरे से बॉन्ड ले लो, ठीक है, और उसके बदले में पैसा मुझे दे दो। इस जो बॉन्ड है इसके ऊपर आपको इंटरेस्ट मिल जाएगा, यानी ब्याज मिल जाएगा। तो मुझे ब्याज का लालच है, जब मुझे बेनिफिट दिख रहा है कि मुझे ब्याज मिलेगा तो मैं अपना पैसा सरकार को देने के लिए आ, सोचूँगा या सोच रहा हूँ इसके ऊपर। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट के पास पैसा सिक्योर रहता है, ये पैसे डूबते नहीं हैं। तो गवर्नमेंट विल इशू बॉन्ड, और इससे सरकार को क्या बेनिफिट होता है, सरकार के पास एकदम से बहुत सी राशि इकट्ठी हो जाती है, क्योंकि अब सिर्फ आप नहीं ना इन्वेस्ट करेंगे, हज़ारों लोग इन्वेस्ट करेंगे, लाखों लोग इन्वेस्ट करेंगे। तो सरकार के पास पैसा इकट्ठा होगा और उससे वो ग्रीन बॉन्ड बोलते हैं। क्यों? क्योंकि जो इससे पैसा इकट्ठा होगा, green bond, particularly green bond क्यों बोलते हैं, क्योंकि जो इससे पैसा इकट्ठा होगा it will be used in green economy. Green economy नहीं, ग्रीन पावर, ठीक है। इससे सोलर पैनल्स लगाए जाएँगे, विंड शील्ड, विंड शील्ड नहीं, क्या बोलते हैं उसे, विंड चक्की को, विंड वाली जो मशीन्स होते हैं जिससे बिजली पैदा होती है, वो पैदा, वो लगाई जाएँगी, ठीक है। The government proposed to introduce digital rupee. अब आ जाते हैं जी, थोड़ा सा स्लो करते हैं, क्रिप्टो या बिटकॉइन। वैसे तो बिटकॉइन एक क्रिप्टो की आ, बस एक छोटा सा अंश है, क्रिप्टो एक अपने आप में एक टाइप है, बिटकॉइन पर इसका सिनोनिम बन गया है, ठीक है। अब सरकार पहले ये आशंका जताई जा रही थी that government will ban the crypto, ठीक है, but government has indicated that they will not ban, even they have imposed 30% tax on any digital asset. अब देखो, आप कोई भी डिजिटल एसेट क्रिएट करते हैं, चाहे वो एनएफटी हो चाहे वो क्रिप्टो करेंसी हो, उससे आप ट्रांजेक्शन करते हैं तो उससे अगर आपको कोई इनकम होती है, it will be tax at 30%, उसका तीस प्रतिशत, तीस टका आपको सरकार को देना होगा। सरकार ने बैन की बजाय इवन खुद की डिजिटल करेंसी इंट्रोड्यूस करने की बात कही है, ठीक है।
आगे देखो, scheme for financial assistance of state, मतलब फेडरेशन को एक कोऑपरेटिव, इवन कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को एक सपोर्ट देते हुए सरकार क्या करेगी, फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करेगी for states for capital investment. अच्छा, कैपिटल इन्वेस्टमेंट क्या होती है? कैपिटल इन्वेस्टमेंट होता है जिस आप ऐसी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं जिससे आपको कोई एसेट क्रिएट होगी, उसे हम कैपिटल इन्वेस्टमेंट बोलते हैं। जैसे छोटी सी एग्जांपल दे देते हैं जल्दी, जैसे मान लो मैंने आज मोबाइल खरीदा तो वो मेरी कैपिटल इन्वेस्टमेंट है, क्यों? उससे मेरी एक एसेट क्रिएट हुई है। पर वहीं अगर मैं पंद्रह हज़ार का मोबाइल खरीदने की बजाय पंद्रह हज़ार का कहीं कोई कंजम्पशन कर लेता, मान लो कोई डिनर कर लिया पंद्रह सौ का, ठीक है, तो अगर पंद्रह सौ का डिनर किया है तो दैट इज़ नॉट एसेट, उससे एसेट थोड़ी क्रिएट हुई है, वो तो कंजम्पशन हुई, तो उसे हम कैपिटल इन्वेस्टमेंट नहीं कह सकते। तो कैपिटल इन्वेस्टमेंट क्या होती है? जिससे कोई एसेट क्रिएट हो। तो दस हज़ार करोड़ दिए जाएंगे, दस हज़ार से पंद्रह हज़ार करोड़ कर दिए गए हैं, ठीक है। Moreover two thousand twenty two and twenty three the allocation of one lakh crore to assist the states in catalysing, speed बढ़ाने के लिए overall investment in the economy, the fifty year interest free loan and above normal borrowing. अच्छा, एक सिंपल बात है ना, सरकार जो राज्य की सरकारें होती है, स्टेट गवर्नमेंट्स होती हैं, उनकी एक बोरोइंग लिमिट होती है, उसके लिए वो स्टेट डेवलपमेंट बॉन्ड्स काफ़ी कुछ लॉन्च करते हैं, अलग अलग चीज़ें उसमें नहीं जाती, पर सरकार की एक लिमिट होती है। जो नॉर्मल बोरोइंग है उसके अलावा जो राज्य सरकारें हैं उनको लोन दिया जाएगा, वो भी interest free. This allocation will be used for PM Gati Shakti related and other productive capital investment for the state. सरकार इसको पीएम गति के शक्ति के तहत यूज करेगी जो राज्य सरकारें हैं, ठीक है। आगे देखो और क्या अनाउंस किया पंद्रहवें फाइनेंस कमीशन ने क्या कहा था भाई साहब कि जो फिस्कल डेफिसिट है, पहले तो फिस्कल डेफिसिट समझ लेते हैं होता क्या है फिस्कल डेफिसिट। मान लो आपकी इनकम है दस हज़ार, अब आप खर्च रहे हो ग्यारह हज़ार, ग्यारह हज़ार का आपने फ़ोन लेना है, तो जो आपका ऊपर का खर्चा हुआ वन के, एक हज़ार जो है वो आप क्या करोगे, जब आपकी इनकम ही दस हज़ार तो आप ग्यारह कैसे खर्च सकते हो, तो आप एक हज़ार का कहीं से जुगाड़ करोगे, कहीं से उधार लोगे। तो जो ये जुगाड़ करते हैं, उधार करते हैं, उसे हम बोलते हैं डेफिसिट या फिस्कल डेफिसिट या एक्सपेक्टेड बोरोइंग बोलते हैं उसे, ठीक है। ऑल ओवर सरल भाषा में सरकार का चार परसेंट का टारगेट है कि चार परसेंट ले आए, पर जो हमारा अभी जो फिस्कल डेफिसिट चल रहा है, फिस्कल डेफिसिट इस साल का चार point sorry six point nine percent of the GDP आया है, as against the six point eight expected जो पिछले बजट एस्टिमेट से बताया गया था। एक्चुअल जो हमारा निकल के आया है सिक्स पॉइंट नाइन निकल के आया है, जो मोर और लेस ठीक है, कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। बहुत ज़्यादा क्यों नहीं है? Citing the condition of lockdown. Budget जो है सिक्स पॉइंट नाइन डेफिसिट बहुत होता है, पर किसी अनफोर्सिन सर्कमस्टांसेस के कारण अगर कोई ऐसे हालात पैदा हो जाते हैं जिसमें प्राइवेट इन्वेस्टमेंट खत्म हो जाती है या क्राउड आउट हो जाता है, ठीक है, तो वहाँ पर सरकार अपनी तरफ से पैसा इन्वेस्ट करती है, उसे हम तब हमारा फिस्कल डेफिसिट बढ़ जाता है। जैसे इससे पहले हमारा फिस्कल डेफिसिट एक्सेप्शनली हाई कब था, जब दो हज़ार आठ का, ठीक है, लेहमन ब्रदर क्राइसिस हुआ था, तब हमारी सरकार ने बहुत हाई फिस्कल डेफिसिट को टच किया था। अब भी फिस्कल डेफिसिट टच हुआ, क्यों? Because of Covid. आगे देखो, The fiscal deficit in 2022 and 23 is estimated at 6.4% of GDP, which is consistent with the broad path of fiscal consolidation. ठीक है, हम कोशिश कर रहे हैं कि धीरे धीरे से साढ़े चार परसेंट तक ले आया जाए 2025 तक। ठीक है, फिस्कल डेफिसिट कोई बड़ी बात नहीं है यार, ये धीरे धीरे सेट हो जाएगा। अगर आपको लगे कि छः परसेंट फोर तो बहुत ज़्यादा है जीडीपी का, हमारी लगभग डेढ़ सौ लाख करोड़ की जीडीपी है, 148 lakh crore even to be precise, तो उसको जो एस्टिमेट लगाया गया है तो उसका साढ़े चार परसेंट या इवन छः परसेंट तो बहुत ज़्यादा है। हाँ, बहुत ज़्यादा है, बहुत बड़ी रकम है, पर फिर भी इतना रिक्वायर्ड है। और citing the conditions of lockdown and Covid it is okay, है ना, इट विल बी मैनेज्ड, आने वाले समय में ठीक हो जाएगा। ट्रेंड देख लेते हैं, फिस्कल डेफिसिट क्या रहा है। अच्छा, फिस्कल डेफिसिट 9.2 से 9.2, 6.4, ठीक है, कहाँ गया मेरा पेन, 6.4%। अच्छा, एक यहाँ पे ना इंपॉर्टेंट चीज़ है प्राइमरी डेफिसिट। प्राइमरी डेफिसिट को भी आप अच्छे से पढ़ लें, है ना, उसके बाद आपको ये ग्राफ देखने में ज़्यादा अच्छा लगेगा। इसको मैं आपके लिए होमवर्क ही छोड़ रहा हूँ क्योंकि प्राइमरी डेफिसिट समझाने लगूंगा तो लंबा चौड़ा लेक्चर हो जाएगा, ऑलरेडी एक घंटे का हो चुका है, तो तेज़ी से बढ़ते हैं आगे। टैक्स, टैक्स सरकार ने क्या किया है, टैक्स को बहुत आ, वैसे यार ज़्यादा चेंजेस नहीं किए गए हैं, ठीक है। एक सिंपल बात समझो, डायरेक्ट टैक्स साइड पे क्या किया है सरकार ने, क्या किया है कि जो टैक्स पेयर्स हैं, जैसे मान लो जो आप, आप हो, मैं हूँ, है ना, आईटीआर फाइल करते हैं, इनकम टैक्स रिटर्न फाइल की जाती है, अब उसको आप दो साल तक एडिट कर सकेंगे या करेक्ट कर सकेंगे, ठीक है। इससे क्या होगा, the bond of trust between the government and the tax payer will increase, और इससे it will also promote the voluntary compliance by tax payers. आगे देखो, The budget also reduced alternate minimum tax and surcharge for cooperatives. Newly incorporated manufacturing entities will incentivize under the concessional tax regime. जो नई नई इनकॉर्पोरेट होंगी चाहे स्टार्टअप्स होंगे उनको कंसेशनल मिलेगा। Income from transfer of virtual asset will be taxed at thirty percent. The budget proposes better litigation management to avoid repetitive appeals. अब ये पॉइंट्स बताए गए हैं, ठीक है। Extending the period of incorporation by more than half, sorry more than one year, legitimation to avoid appeal, income tax और वर्चुअल एसेट थर्टी परसेंट। आगे देखो, allowing tax payers to file updated return within two years, tax receive relief to person with disability, अलग अलग पॉइंट्स लाए गए हैं, आप इन सबको पढ़ सकते हैं। Reducing alternative amount of tax, this is very important, and surcharge for cooperative. On indirect tax, पहले तो इनडायरेक्ट टैक्स होता क्या है, देखो डायरेक्ट टैक्स होता है जिसको आप गवर्नमेंट को डायरेक्टली पे करते हो, जैसे ये इनकम टैक्स हो गया, ठीक है। इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है, जो आप डायरेक्टली गवर्नमेंट को पे नहीं करते हो बट पे आप नहीं करना होता है, जैसे आपका वैट हो गया, एक्स वाई जेड। तो इनडायरेक्ट टैक्स कस्टम एडमिनिस्ट्रेशन, जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं उनको फुली आईटी ड्रिवन करना है। The budget underlines a review of custom exemptions with more than 350 exemptions proposed to be gradually phased out. Rationalization of exemptions on implement and tool of agriculture. Basically जो एग्जाम्पशंस हैं उनको रैशनलाइज किया जाएगा, एग्रीकल्चर के ऊपर ज़्यादा फोकस किया जाएगा। कस्टम ड्यूटी एग्जाम्पशन दी जाएगी टू स्टील स्क्रैप। इसीलिए तो कल क्या हो गया, देखो स्टील स्क्रैप के ऊपर जो कस्टम ड्यूटी है उसको एग्जाम्प्ट कर दिया, इसीलिए तो जो टाटा स्टील है, जे डब्ल्यू स्टील है, इनके शेयर्स अप चले गए। और देखो ये टैक्स पेयर है, इनको आप पढ़ लेना ज़रा, ठीक है, ऑलरेडी लेक्चर लंबा हो रहा है। The budget proposes new provision permitting tax payers to file arbitrary return, ये हो गया। To play a level level playing field, alternative minimum tax will be better किया जाएगा उसे और 15% तक लाया जाएगा। The finance minister also propose to reduce the surcharge on cooperative societies from 12 to 7% and those having total income more than 1 crore up to 10 crore. अब आगे आ जाते हैं national pension scheme, this is also very important. जो नेशनल पेंशन सिस्टम है उसमें जो सेंट्रल गवर्नमेंट है इट कॉन्ट्रीब्यूट्स 14%, जो आपकी जो पेंशन मिलती है ना, जो आपका पैसा जमा होता है गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ का, उसमें जो केंद्र की सरकार है वो 14% कॉन्ट्रीब्यूट करती है। हालांकि जो राज्य की सरकार है ये लिमिट लगाई गई थी 10% तक, तो अब इस लिमिट को हटा के दोनों के लिए बराबर कर दिया गया है, विच इज़ 14%। आगे देखो eligible startups, basically in order to establish a globally competitive business environment, certain जो डोमेस्टिक कंपनीज हैं उनको नेशनल टैक्स रजीम दिया जाएगा। 15% tax was introduced by the government for nearly newly incorporated domestic manufacturing companies, ठीक है, इसको बढ़ा दिया गया आगे 2024 तक, 31 मार्च 2024। वर्चुअल डिजिटल एसेट, उसके ऊपर पहले टीडीएस कट के आएगा भाई साहब, आपको भरना नहीं पड़ेगा, टीडीएस कट के ही पेमेंट होगी। और इसमें एक इंपॉर्टेंट बात है, अगर पहले क्या होता था गिफ्ट करते हैं तो उस पर टैक्स नहीं लगता था, पर अगर किसी वर्चुअल एसेट को आप गिफ्ट भी करते हो, मान लो एक्स पर्सन ने आगे वाई को गिफ्ट करी है, तो जो वाई पर्सन है जिसने गिफ्ट रिसीव किया है उसको देना पड़ेगा 30% टैक्स, विच इज़ वेरी, चलो अच्छा बुरा नहीं कहते हैं पर ज़्यादा तो है, ठीक है। It is suppose that budget of non resident income जो है उनको ऑफ शोर डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट्स हैं, काउंटर डेरिवेटिव्स हैं, बेसिकली जो पर्सन आईएफएससी के लिए पोर्टफोलियो मैनेजमेंट करते हैं उनको कंसेशंस दिए जाएंगे, बट स्पेसिफिक कंडीशंस के ध्यान में रखते हुए, ठीक है। It has been clarified that the budget on any surcharge or cess income portfolio is not allowable as a business expenditure. आगे बढ़ते हैं, स्पेशल इकोनॉमिक जोन का जो फुली आईटी होगा ये पहले भी डिस्कस हो चुका है, मोर देन 350 एग्जाम्पशंस हो चुका है, ठीक है। अच्छा ये पढ़ लेते हैं, ये नहीं हुआ है। जेम्स एंड ज्वेलरी सेक्टर जो है ना, इसके ऊपर सरकार ने कुछ के ऊपर टैक्स कम कर दिया है, कुछ के ऊपर लगा दिया है, ठीक है। तो डीसेंटिवाइज द इंपोर्ट, इंपोर्ट के ऊपर चार सौ रुपये पर KG is paid on its import. Well gemstone is being, जो कस्टम ड्यूटी है उसको पाँच परसेंट से कम कर दिया गया है, सॉरी कम करके पाँच परसेंट लाया गया है to facilitate the export of jewellery.
सिंपल सी बात है यार, ये रहा इंडिया और ये रहा पूरा वर्ल्ड, ठीक है। जो यहाँ से चीज़ बाहर जाएगी उसके ऊपर पाँच परसेंट टैक्स, जो पहले था था कम कर दिया है। इंपोर्ट के ऊपर टैक्स बढ़ा दिया गया है। कारण क्या है? ताकि इंडिया में ज्वेलरी बाहर से कम आए और जो हमारी लोकल प्रोडक्शन है वो बढ़े। Custom duty on certain critical chemicals, जैसे मान लो सोडियम साइनाइड है, इसके ऊपर इंक्रीज कर दी है, किसके ऊपर मिथेनॉल, एसिटिक एसिड, इनके ऊपर कम कर दी है। Refining are being reduced while duty is raised on sodium cyanide. अब देखो, ड्यूटी हमेशा, इंपोर्ट ड्यूटी हमेशा उस चीज़ के ऊपर राइज करी जाएगी, रेज करी जाएगी जिसकी एडुकेट डोमेस्टिक कैपेसिटी हो। सोडियम साइनाइड को हम घर में बना सकते हैं, इंडिया में बना सकते हैं, इसलिए इसके इंपोर्ट पर टैक्स है, ठीक है। ये last slide, to incentivise export exemptions are being provided on such item, इसको आप खुद से पढ़ सकते हैं यार, ठीक है। अब लेक्चर हो गया काफ़ी लंबा, सॉरी लंबा, तो आ, इसके साथ इस लेक्चर को ख़त्म करते हैं, ठीक है। अभी के लिए धन्यवाद, ध्यान रखें, घर पे रहें, सुरक्षित रहें और पढ़ते रहें।